विपन कुमार शर्मा और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं about bacteria versus men हम लोग सर्फ यह देखना चाहते हैं कि bacteria एक single cellular organism है प्लस यह prokaryot है यानि कि इसका genetic material भी नंगा पुंगा प्रेजन रहता है क्योंकि यहाँ पर कोई nuclear envelope नहीं है तो क्या यह वो सारे function कर सकता है जो कि एक well developed human being करता है तो इसका answer है yes और किस तरीके से आज हम वो discuss करने वाले हैं तो welcome guys to neat user intent let's crack it अभी हम लोग बात करेंगे कुछ general चीज़ों की so these are my credentials आप लोग पढ़ सकते हैं अगर आप चाहते हैं otherwise हम लोग आगे बढ़ते हैं so unacademy की learning app डाउनलोड करके आप हमारे साथ जुड सकते हैं you just have to download this app you just have to install it and you just have to click on get subscription जैसे ही आप लोग get subscription पर click करेंगे आपको हमारे सारे के सारे packages अपनी screen पर दिख जाएगे I will recommend you guys कि आप यहाँ पर एक साल या दो साल का subscription pack opt करें because यह आपको comparatively सस्ते पढ़ते हैं और आप you know basically इनको pass on भी कर सकते हैं and अगर आप यहाँ पर referral code enter करते हैं Wipin तो आपको instantly 10% का discount मिल जाएगा आपको मेरे सारे के सारे notes मिल जाएगे जो कि आपको और कहीं नहीं मिलेंगे and third last but not the least आपको मेरा एक साल का free mentorship program भी मिल जाएगा जिसकी वज़े से आप लोग बहुत अच्छा कर सकते हैं in your competitive examinations so please make sure कि आप इस code को use करें और मज़े उठाएं सब्सक्रिप्शन के bacteria versus human और bacteria versus men so bacteria का structure बहुत simple होता है अगर मैं bacteria cell बनाने की कोशिश करूँ तो बहुत आसानी से बना सकता हूँ यह है मेरे bacteria की membrane और यह उस membrane के उपर present wall इसके अंदर है इसका naked genetic material जिसे आप लोग प्यार से बोलते हो nucleoid और उसके अलावा है कुछ important parts nucleoid यहाँ पर कुछ storage bodies present हो सकती है यहाँ पर कुछ ribosomes present हो सकते हैं which are going to be 70S in nature और यहाँ पर infoldings of plasma membrane present हो सकती हैं जिसे आप mesozoom वगेरा कहते हो यह सब हमें अभी consider नहीं करना है यानि कि इसका structure देख रहो कितना simple है एक तरफ हमारा अगर मैं अभी बनाने बैठ जाओ तो यार हमारे उपर पूरी books लिखे जा चुकी है anatomy, physiology, embryology, immunology इतना complex है हमारा human system तो क्या हम लोग एक same platform पर आकर टकर कर सकते हैं बिलकुल क्योंकि they are very complex in behavior क्योंकि compared to many other organisms bacteria show most extensive metabolic diversity यानि bacteria के अंदर almost हर वो reaction होता है जो कि आपकी body में होता है except a few क्योंकि यार अभी हम लोग इतने बड़े हैं ये लोग इतने छोटे हैं तो जाहिर सी बात है कुछ तो demerits इनके पास होंगी लेकिन जैसे कि आप लोग energy utilize करते हो ये भी कर सकता है आप लोग move कर सकते हो tank से ये move कर सकता है flagella से आप लोग बलकि photosynthesis नहीं कर सकते काफी bacteria तो photosynthesis तक कर लेते हैं यानि कुछ cases में ये आप से भी advance है इतना चोटा सा bacteria but it used to play all the various roles that you can't ओके सो human होने का इतना गुमान ना करना है दोस्त एक bacteria भी तुमसे ज़्यादा function कर लेता है सो some of the bacteria are autotrophic यहाँ पर सबसे important word autotrophic नहीं है यहाँ पर सबसे important word है some यानि कि अगर आप बात करें so this is the minority यानि autotrophic bacteria जो खुद का खाना बनाने वाले bacteria है वो minimum है number में यह majority नहीं है यानि कि अपना खाना खुद बना सकते हैं from inorganic substrates लेकिन यह photosynthetic भी हो सकते हैं और chemosynthetic भी हो सकते हैं यानि या तो chemical को use करके खाना बनाएंगे inorganic chemicals को use करके या फिर आपका basically क्या करेंगे light की help से खाना बना लेंगे so यहाँ पर क्या हुआ vast majority of bacteria are heterotrophs यानि कि अगर आप से कोई question पूछ ले bacteria autotroph है या heterotroph है तोरों में से एक ही अगर select करना है तो आप heterotroph को use करोगे क्योंकि यहाँ पर basically क्या बात हो गई यहाँ पर majority की बात आ गई यहाँ पर बात आ गई बहुमत पे और बहुमत यह कहती है कि bacteria खुद का खाना खुद नहीं बना सकते they depend on other organisms or on dead organic matter for their food यानि जो चीज़ मर गई है उसके उपर यह survive करना start कर देते हैं जैसे कि dead leaf twigs इनके उपर क्या करते हैं खाना वाना खाना start कर देते हैं जो dead animals होते हैं उनको भी degrade करने का काम आपका bacteria का रहता है so कहने के लिए यह बहुत छोटे हैं लेकिन इनकी metabolic diversity बहुत ही जादा vast है और इस पर question आता है NEET में इनका जो छोटा proportion है वो photosynthetic है which can be chemosynthetic यानि chemicals का utilization करते हुए and second important part is photosynthesis यानि light का utilization करते हुए they can make their own food second most important thing that majority of the bacteriums are heterotrophic which cannot make their own food यानि वो किसी और पर depend करेंगे किसी plant वगेरा पर या फिर directly चीजों को dead चीजों को खाना start कर देंगे so overall अगर देखा जाए so ये हर वो काम कर सकते है हर वो reaction निके अंदर होती है जो कि किसी advanced organism के अंदर होती है so in terms of metabolism they can give competition to any other complex organism so I hope guys आपको ये video समझ में आई होगी if you really got this video then please give this video a big fat thumbs up अगर आप subscription लेना चाहते हैं तो whip in code का please इस्तमाल करे और आप हमारे channel को subscribe कर दीजिए इस bell icon को press कर दीजिए as well as हम से telegram पर जुड़ जाए the link is provided in the description below because we are making supreme content for you guys so it becomes your responsibility to you know support us and I seriously want to ask you something कि अगर आपको questions बगरा चाहिए इस channel पर इस platform पर तो आप मुझे बता सकते हैं I'll be making a lot of questions for you guys as well जिसे कि हमारा जो chapter खतम होता जाए उसके साथ साथ हम उसकी थोड़ी बहुत practice भी करते जाए 10 मिनट के अंदर हम लोग top rapid 10 questions की एक series लेकर आए और दिन के हम लोग काफे सारे questions यसे साब से tackle कर सकते हैं यानि दिन के 3 series अगर questions की आ रही है और 3 series अगर content की आ रही है तो हमारा overall जो questions as well as you know practice का domain है वो strong हो जाएगा और I think हम लोग इस चीज़ को बेटर तरीके से deal कर पाएंगे so thank you so much guys for watching this video and just let me know in the comment section whether you want the question practice or not alright thank you so much lots of love bye bye